Hey guys, very good evening to all of you. मैं दीपेश कौशिक स्वागत करता हूं आपका study iq के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। तो क्या आप लोग मुझे ठीक तरीके से सुन पा रहे हैं? आप लोग मुझे ठीक तरीके से देख पा रहे हैं? अगर हाँ तो जल्दी से यस लिख के मुझे भेज दीजिए। मैं दीपेश कौशिक, जैसा कि हम यहाँ बात करते हैं डेली शाम चार बजे और मध्य प्रदेश के कुछ अनोखे किस्सों, मध्य प्रदेश के इतिहास के बारे में हम बात करते हैं और उसी श्रृंखला में आज का ये वीडियो है मध्य प्रदेश के एक राजवंश की कहानी जो आज भी राजनीति में सक्रिय है। क्या हुआ ऐसा जो एक मां बेटे के बीच दरार बन गई? आज उन्हीं सारे बिंदुओं पे मैं यहां पर बात करने वाला हूं। तो मुझे लगता है कि आप सबके पास मेरी ठीक तरीके से आवाज पहुंच पा रही होगी। चलिए, तो हम यहां बात करने वाले हैं scindia राजवंश की। और scindia राजवंश वही राजवंश जिसकी स्थापना राणोजी scindia के द्वारा 1726 में की गई थी और 1726 से लेकर 2022 तक ये परिवार आज भी राजनीति में सक्रिय है। चाहे बात हो प्राचीन काल की, चाहे बात हो मध्यकाल की और चाहे बात हो आधुनिक काल की, तीनों ही कालों में scindia राजवंश हमेशा चर्चा का विषय बना रहा। और उन्हीं सारे महत्वपूर्ण बिंदुओं पर मैं आज आपके सामने ये एक किस्सा मध्य प्रदेश की राजनीति से मैं प्रस्तुत करने वाला हूं। तो मुझे लगता है कि आपके पास नोटबुक जो है वो आपने रख ली होगी और इसमें बहुत सारे ऐसे सवाल भी हैं जो आपसे exam में पूछे जा सकते हैं। तो मुझे लगता है कि आप उनको नोट भी कर लेंगे। ठीक है, सो चलिए एक बार हम स्टार्ट करते हैं। मध्य प्रदेश study iq Madhya Pradesh में आपका एक बार फिर से स्वागत है। सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज जो हमारे सामने है वो आएगा ये, यानी कि मात, राजमाता scindia ने क्यों कहा था कि मेरा बेटा नहीं करेगा मेरा अंतिम संस्कार। यहां से ये जो कहानी है ये स्टार्ट होती है। और सबसे, सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज हमारे सामने आती है वो आती है कि scindia राजघराना जो है उसकी स्थापना करने के लिए क्या उद्देश्य था, या अगर यहां पे पूछा जाए कि अभी तक जो राजशाही थी वो खत्म हो चुकी थी, लेकिन उसके बावजूद भी क्यों scindia राजघराना सत्ता में बना रहा। तो यहां हमारे सामने आप देख पा रहे होंगे प्राचीन काल में जो, जो रानोजी scindia थे या madhavrao scindia प्रथम की बात कर लें, वो पूरा का पूरा स्ट्रक्चर हमारे सामने मध्य प्रदेश की राजनीति का आज हम यहाँ पे देखने वाले हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज जो फैक्चुअल चीजें आपके सामने स्क्रीन पे आएंगी वो आप देख पा रहे होंगे कि scindia राजवंश की स्थापना सत्रह सौ छ-, 1726 में राणोजी scindia के द्वारा की गई थी, जो उस टाइम पे पेशवा के सामंत हुआ करते थे। और उसी प्रकार से जिस प्रकार से गुजरात में गायकवाड़ थे, महाराष्ट्र में भोसले थे और मालवा वाले क्षेत्र पर होलकरों ने शासन किया था, जिसका जिक्र मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो में भी किया था।
ये वही scindia राजघराना है जिसपे ये आरोप लगाया जाता है कि scindia ने उस टाइम पर रानी लक्ष्मीबाई के साथ में गद्दारी की थी और ये जो scindia राजवंश है ये गद्दारों का परिवार है। हालांकि इतिहास के पन्नों में जब नजरें डाली जाती हैं तो उस टाइम की परिस्थितियां जो थी वो कई कई प्रकार से विपरीत भी थी और इसीलिए आज यहां पर ग्वालियर क्षेत्र में या मालवा क्षेत्र में या मध्य प्रदेश के किसी भी क्षेत्र में scindia, jyotiraditya scindia जिनका नाम आपने सुना होगा, वो आज भी भारत सरकार में केंद्रीय मंत्री हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे यहां पर ग्वालियर पैलेस की, यानी कि jai vilas palace की। jai vilas palace जिसका निर्माण 1874 में, 1874 में जयाजी राव के द्वारा करवा दिया गया था। और क्यों किया गया था? क्योंकि यहां पर एक अंग्रेज अधिकारी आने के लिए तैयार थे। उसके बाद 1964 में जैसे ही रजवाड़े जो थे वो खत्म हुए, रजवाड़े, राजे रजवाड़े आपको पता है कि भारत के आजाद होने के बाद में जितने भी राजशाही थी उन सबको खत्म कर दिया गया। और एट, एट द लास्ट ये जो jai vilas palace हमारे सामने आज स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं, इस jai vilas palace को पर्यटकों के लिए खोल दिया गया। मतलब अगर आप आज के टाइम पे चाहें तो इस jai vilas palace के अंदर जाके आप देख सकते हैं। 400 कमरों वाला ये महल आज भी ग्वालियर की वैभवता को दर्शाता हुआ हमारे सामने होता है। उसके बाद में दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज हमारे सामने है वो है जयाजी राव scindia. jiwajirao scindia जिनका जो बीवी है rajmata vijayraje scindia, पुत्र है यहां पर हमारे सामने madhavrao scindia, और इसके साथ साथ में उनकी दोनों बेटियां यहां पे उषा यशोधरा राजे scindia और vasundhara raje scindia. यशोधरा राजे scindia वर्तमान में मध्य प्रदेश सरकार में मंत्री हैं, वसुंधरा राजे राजस्थान में की पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं। और जो हम यहां बात करने वाले madhavrao scindia की, madhavrao scindia भी भारत सरकार में पूर्व केंद्रीय मंत्री रह चुके थे। तो वही एक किस्सा, वही एक कहानी जो मैं यहां आज आपके सामने रखवा रहा हूं। सर मैं आपसे ऑफलाइन में पढ़ा हूं, अनुराग सोनी, वेल डन बच्चे। चलिए, तो यहां का ये जो vijayraje scindia है, देखिए यहां पर दो तीन चीजें हमको ध्यान रखनी है। पहली बात तो ये कि vijaya raje scindia जो थी वो भारतीय जनसंघ, भारतीय जनसंघ जिसकी स्थापना 1951 में की गई थी श्यामा प्रसाद मुखर्जी के द्वारा, वहां पर जो vijaya raje scindia थी ये संस्थापक सदस्य थी। और ये वही जनसंघ है जिसने आगे जाकर भारतीय जनता पार्टी, भारतीय जनता पार्टी का रूप धारण कर लिया। और आज आप जानते हैं कि भारत सरकार में, केंद्र में जो सरकार है वो भारतीय जनता पार्टी की ही, नरेंद्र मोदी जी जिस पार्टी से प्रधानमंत्री हैं, वही सरकार जो है जो मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान जो है वो वर्तमान में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री है। तो पहली बात हम यहां बात करेंगे कि कौन थी vijayraje scindia. तो यहां पर 12 अक्टूबर 1919 में vijaya raje scindia का जन्म होता है और उस टाइम पर इनका जो नाम था उनका नाम था दिव्येश्वरी। दिव्येश्वरी यहां पर जब जन्म लेती हैं उसके बाद में जो सागर का एक नेपाल हाउस होता है, वहां से अपनी पढ़ाई इसको पूरी करती हैं और पढ़ाई को पूरी करने के बाद में जाती हैं मुंबई। मुंबई वही शहर जिसे हम आर्थिक राजधानी देश की कहते हैं। वहीं इनकी मुलाकात मुलाकात होती है jiwajirao scindia से और धीरे धीरे जो चीजें होती हैं वो यहां से बदल जाती है। यहां पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो हमारे सामने आती है वो ये कि जो राजमाता थी वो कैसे एक लेखा देवेश्वरी से vijayraje scindia बन जाती हैं। जब jiwajirao scindia से इनका विवाह होता है उस टाइम पे उस टाइम पे यहां पर जो scindia राजवंश था वो इस बात से बिल्कुल भी खुश नहीं था और चीजें धीरे धीरे बदलने लगती हैं। लेकिन जैसे ही 1948 के बाद में राजे और रजवाड़े समाप्त होते हैं, खत्म होते हैं, उसके बाद में ही यहां पर लाल जवाहरलाल नेहरू के कहने पर, जब पंडित जवाहरलाल नेहरू जो देश के पहले प्रधानमंत्री थे, उनके कहने पर rajmata vijayraje scindia अपना भाग्य आजमाती हैं। और इस बात का आप लोग विशेष रूप से ध्यान रखें कि भारत में जो पहले चुनाव हुए थे, भारत में जो पहले चुनाव हुए थे वो कब हुए थे? 1952 में, उन्नीस सौ बावन में देश में पहले आम चुनाव हुए थे। इस बात की आप सबको जानकारी है। पहले आम चुनाव देश में कब हुए थे? 1952 में। और उसके बाद में दूसरे चुनाव होते हैं 1957 में, उन्नीस सौ सत्तावन में दूसरे चुनाव होते हैं देश में। ध्यान दीजिएगा, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि देश में पहले आम चुनाव कब हुए थे, तो 1952 में, और दूसरे कब हुए थे तो आप क्या बताएंगे 1957 में। इसी 1957 के चुनाव में पार्टी होती है जिसका नाम क्या होता है, जिसका नाम होता है कांग्रेस। क्या नाम होता है? कांग्रेस। और इस कांग्रेस पार्टी के टिकट पर मध्य प्रदेश का एक जिला है जिसका नाम है गुना। कौन सा जिला है? गुना। 1957 के चुनाव में राजमाता विजया राजे उन्नीस सौ सत्तावन में गुना से सांसद बनके लोकसभा में पदार्पण करती हैं। पहली बार जब ये चुनाव जीतती है 1957 में, पंडित जवाहरलाल नेहरू के कहने पर ही यहां गुना के लोकसभा क्षेत्र से जीतकर उन्नीस सौ सत्तावन में ये पहुंचती हैं कहां पर? लोकसभा। तो ये इनके कैरियर की यहां पे क्या थी, ये इनके कैरियर की, इनके राजनीतिक जो कैरियर था इसकी ये क्या थी, ये इनके इनके राजनीतिक जो कैरियर था उसकी स्टार्टिंग थी। धीरे धीरे चीजें जो थी वो इनके उनके साथ में चलने लगी आगे आने वाले टाइम पे। और इसके साथ साथ में जो इनके पुत्र थे madhavrao scindia, madhavrao scindia का जन्म 10 मार्च 1945 को होता है और उनकी मृत्यु 30 जनवरी 2001, 30 सितंबर 2001 को madhavrao scindia की मृत्यु हो जाती है। जब madhavrao scindia की बात करते हैं तो madhavrao scindia भी भारत सरकार में केंद्रीय मंत्री, भारत सरकार में केंद्रीय मंत्री रह चुके थे। और केंद्रीय मंत्री में सिर्फ एक मंत्री नहीं, रेल मंत्री के साथ साथ में इनके पास में रेल राज्य मंत्री के साथ साथ में सिविल एविएशन मिनिस्ट्री यानी कि नागरिक उड्डयन मंत्रालय का भी भार इनको दिया गया था।
ग्वालियर अंचल संभाग में इनको विकास का मसीहा कहा जाता है, यानी कि मैं डेवलपमेंट मैन कहा जाता है ग्वालियर अंचल में। लेकिन जो कुछ राजनीतिक जो भी पराकाष्ठा थी उन सपनों को पूरा करने के लिए एक समय ऐसा भी आया जब इन ये और अपनी मां के साथ इन ये इनका और इन अपनी मां इनकी माता के साथ में कई बार संघर्ष भी हुए, राजनीतिक मतभेद हुए और उसके साथ साथ में वे राजनीतिक मतभेदों ने व्यवहार व्यवहारिक रूप भी धारण कर लिया। दूसरी चीज इंपॉर्टेंट हमारे सामने जब आएगी तो इसमें हम ये ये फोकस करते हैं कि क्या ऐसा सीन हुआ कि यहां पर चीजें बदलने लग गई। सबसे इंपॉर्टेंट चीज हमारे पास में क्या आती है, माधवराव और माधवी राजे। यानी कि जब माधवराव का विवाह होता है माधवी राजे के साथ में, माधवी राजे जो नेपाल की राजकुमारी थी, इनका उनके साथ में विवाह होता है। विवाह होने के साथ में कई वर्षों तक ये चीजें ठीक चलती रहती है, लेकिन इस चीज से राजमाता बिल्कुल भी खुश नहीं थी। कई बार उन्होंने यह आरोप लगाया कि यहां पर मेरे और मेरे पुत्र के बीच में जो दरार उत्पन्न की गई है वो माधवी राजे के द्वारा ही की गई है। माधवी राजे और राजमाता का संबंध कभी भी ठीक नहीं चला, वो संबंध कभी भी मधुर नहीं हुए। और एक जमाना, एक दौर ऐसा भी आया कि rajmata vijayraje scindia ने madhavrao scindia से उस महल में जिसके वो वारिस थे, उस महल में रहने तक का किराया भी मांग लिया था। वो दौर कैसे स्टार्ट हुआ, क्यों वो कहानी ऐसी स्टार्ट हुई, उसके बारे में बात करने वाले हैं। जनसंघ की जब बात करते हैं, जनसंघ जिसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में की गई थी, उस जनसंघ में शामिल होती है rajmata vijayraje scindia. क्यों शामिल होती हैं, इसकी भी कहानी है। बात कुछ यूं है, नाइनटीन सिक्सटी सिक्स, उन्नीस सौ छियासठ में मध्य प्रदेश में एक भयंकर अकाल पड़ता है। जब वो अकाल पड़ता है तो उस टाइम पे वर्तमान की जो मध्य प्रदेश, उस टाइम की जो तत्कालीन जो मध्य प्रदेश सरकार थी, उसने लोगों पर आंदो, जो आंदोलन करने वाले लोग थे उन पे उन पे लाठियां बरसाई और यहां पर कई लोगों की मृत्यु भी हुई। इस बात से खफा होकर, नाइनटीन सिक्सटी सिक्स की बात है, इस बात से खफा होकर कांग्रेस की सदस्यता से vijayraje scindia ने इस्तीफा दे दिया। और इसके साथ साथ में, इसके साथ साथ में उस टाइम पे तत्कालीन समय में मध्य प्रदेश में सरकार थी डीपी मिश्र की, यानी कि द्वारका प्रसाद मिश्र की। उसी द्वारका प्रसाद, उन्हीं द्वारका प्रसाद, द्वारका प्रसाद मिश्र की सरकार को rajmata vijayraje scindia के द्वारा गिरा दिया जाता है। और उसका कारण क्या था, इनको समर्थन करने वाले पैंतीस विधायकों ने सरकार से इस्तीफा दे दिया। और उस टाइम पे जो मध्य प्रदेश के प्रधान मुख्यमंत्री बनते हैं उनका नाम होता है गोविंद नारायण सिंह। क्या नाम होता है उनका? गोविंद नारायण सिंह।
ठीक है, यहां तक की बात। तो मुझे लगता है कि यहां से जो सीन हमारे सामने स्टार्ट हुआ था वो धीरे-धीरे करके चीजें बदलती गई। यहां आपके सामने देख पा रहे होंगे 1957 में इन्होंने सबसे पहले अपना जो राजनीतिक जो कैरियर था उसको स्टार्ट किया और उसके बाद में 1966 में मध्य प्रदेश की कांग्रेस जो थी उससे क्या दे दिया, इस्तीफा दे दिया। और उस टाइम पर जो मुख्यमंत्री थे डीपी मिश्र, यानी कि द्वारका प्रसाद मिश्र, उनको इन विधायकों के इस्तीफा दिए जाने से मुख्यमंत्री पद गंवाना पड़ा और उस टाइम पे मध्य प्रदेश के जो मुख्यमंत्री बनते हैं उनका नाम होता है गोविंद नारायण सिंह। दूसरी इंपॉर्टेंट भी जब बात करते हैं अपने पुत्र से विवाद, अपने पुत्र से विवाद क्यों हुआ था उसका यह कारण था। कारण सिर्फ इतना सा था यहां पर कि जो madhavrao scindia थे, माधवराव ये scindia ये चाहते थे कि वो जनसंघ को छोड़कर कांग्रेस की सदस्यता फिर से ले, लेकिन ये कभी भी संभव नहीं हो पाया क्योंकि rajmata vijayraje scindia ने हमेशा सिद्धांतों की राजनीति की। और एक बार 1966 में जब उन्होंने इस्तीफा दिया तो वे आजीवन, वे आजीवन ही भारतीय जनता पार्टी की सदस्य बनी रही। और कई बार ऐसे कारण भी हुए, कुछ ऐसे कारणों के बारे में हम बात करेंगे कि क्या ऐसे कारण हुए कि यहां पर madhavrao scindia और vijayraje scindia के बीच में राजनीतिक मतभेद जो व्यवहारिक मतभेद के रूप में भी उभर के आए। बात है 1972 की, जब madhavrao scindia ने कांग्रेस जनसंघ को छोड़कर किसका रास्ता ले लिया और रास्ता लिया किसका, कांग्रेस का। और कारण सिर्फ इतना सा था कि 1972 में मध्य प्रदेश में जो जनसंघ थी वो बुरी तरीके से हारी थी। दूसरी बात, यहां कहा ऐसा जाता है कि इनकी एक पुश्तैनी शिवलिंग है, उस शिवलिंग को लेकर माधवी राजे और राजमाता के बीच में भी संघर्ष हुआ। संघर्ष इतना सा था कि एक बार माधवी राजे ने यह भी कह दिया कि यहां पर जो शिवलिंग है इसको, इसको पूजने का, इसको, इस, इसकी पूजा करने का अधिकार जो है वो केवल और केवल एक विवाहित महिला को ही है। इस बात से लेकर राजमाता ने अपने ही महल में अनशन प्रारंभ कर दिया। और अनशन जब प्रारंभ किया इस जिद के साथ में कि मुझे जब वो शिवलिंग वापस मिल जाएगी उसके बाद ही मैं अपना अनशन तोड़ूंगी, और अंततः madhavrao scindia ने वो शिवलिंग जो थी वो शिवलिंग rajmata vijayraje scindia को वापस दे दिया। और धीरे-धीरे वह दरार इतनी बढ़ती गई कि मैंने बताया आपको, एक दिन ऐसा भी आया कि यहां पर जो madhavrao scindia थे उनसे उनकी माता ने जिस महल में वो रहते थे उस महल में रहने का किराया भी मांग लिया। हालांकि वो किराया था वो केवल सांकेतिक था, अर्थात केवल एक रुपए जो किराया वो madhavrao scindia के द्वारा उस महल में रहने का दिया गया। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज जब हमारे सामने आती है तो ये मु-, अच्छा मुद्दा था उस टाइम में। राजनीति के, राजनीति के जो भी, अ, जो, अ, विशेष, अ, विश-, जो विशेष विशेषज्ञ थे उन्होंने यहां पर इस चीज को बहुत ही ज्यादा तारांकित किया। कारण क्या था? पहला तो पुत्र है और दूसरा धर्मपुत्र है। बात है 1984 के आम चुनावों की।
जो पीपल असेंबली, जो लोक, जो लोकल इलेक्शन होते हैं आम चुनावों की, वहां पर 1984 में इंदिरा गांधी की मृत्यु हो जाती है। आपको पता है उन्नीस सौ चौरासी में इंदिरा गांधी की मृत्यु होती है और मृत्यु होने के बाद में देश में चुनाव होते हैं। देश में जब चुनाव होते हैं तो यहां पर एक तरफ कांग्रेस से होते हैं madhavrao scindia और उन सामने से होते हैं अटल बिहारी वाजपेयी, जो ग्वालियर के ही रहने वाले थे। यहां पर लोग इस बात को बोलते हैं कि जो राजमाता है वो हमेशा अपने पुत्र का ही साथ देंगी, लेकिन इसी बात का फायदा उठाकर अटल बिहारी वाजपेयी जी ने भी ये कह दिया कि वो उनके पुत्र होंगे तो मैं भी उनका धर्मपुत्र हूं। इस धर्मपुत्र की बात को सुनकर आजीवन राजमाता vijayraje scindia ने अटल बिहारी वाजपेयी को अपना पुत्र माना। हालांकि जब चुनावों के परिणाम आए, उस परिणाम में madhavrao scindia के द्वारा अटल बिहारी वाजपेयी को बहुत बुरी तरीके से हराया गया और उसके बाद अटल बिहारी वाजपेयी कभी भी दोबारा ग्वालियर से चुनाव नहीं लड़ सके। तो ये किस्सा था एक धर्मपुत्र का और एक धर्मपुत्र का। तो अटल बिहारी वाजपेयी उस टाइम पे अगर आपसे देखा जाए तो भारत के बेहतरीन प्रधानमंत्रियों में से एक हैं, भारत रत्न भी जिनको दिया जा चुका है। तो यहां जो किस्सा हमारे सामने आप देख पा रहे होंगे, madhavrao scindia है और ये राजमाता vijayraje scindia और साथ में है अटल बिहारी वाजपेयी। तो ये एक, एक ये भी मुद्दा था। कई बार इन लोगों ने बोला कि राजमाता vijayraje scindia के धर्मपुत्र किसको बोला जाता है, तो ध्यान रखिएगा यहां पर राजमाता vijayraje scindia के जो धर्मपुत्र है उनका नाम क्या है, उनका नाम है madhavrao scindia. ठीक है, क्लियर है बात? ये scindia सतारा के शिंदे हैं, हाँ बिल्कुल सही। चलिए दूसरी इंपॉर्टेंट चीज बात जब हमारे सामने आती है तो जो लास्ट जो लाइन बोली गई थी वो सिर्फ इतनी सी थी कि मेरा बेटा जो है वो अंतिम संस्कार मेरा नहीं करेगा। 1985 में vijayraje scindia के द्वारा एक वसीयत की जाती है और उस वसीयत में यह लिखा जाता है कि मैं अपनी संपत्ति से अपने बेटे को बेदखल करती हूं और मेरी जितनी भी संपत्ति है, जो जितनी भी संपत्ति है वो सारी की सारी मेरी दोनों बेटियों यानी कि वसुंधरा राजे और यशोधरा राजे को दे दी जाए। और तो और यहां पर जो scindia ट्रस्ट था उसके जो अध्यक्ष नियुक्त किए गए वो भी यहां पर आंग्रे साहब यानी कि संभाजीराव आंग्रे, madhavrao scindia का वहां पर भी कोई जिक्र नहीं किया गया। संभाजीराव आंग्रे को उस ट्रस्ट का, उस न्यास का अध्यक्ष बना दिया गया। बात 25 जनवरी की जब यहां पे की जाएगी तो 25 जनवरी 2001 को राजमाते, rajmata vijayraje scindia का निधन हो जाता है। हालांकि यह मृत्यु जो थी प्राकृतिक थी और प्र-, प्राकृतिक होने के साथ साथ में जब यह बोला गया था, madhavrao scindia को यह बता दिया गया था कि भाई मेरा जो पुत्र है वो मेरा अंतिम संस्कार नहीं करेगा। लेकिन जब माता राजमाता की मृत्यु हुई उस टाइम पर जो अंतिम संस्कार, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, वो अंतिम संस्कार madhavrao scindia के द्वारा ही किया गया था।
madhavrao scindia का राजनीतिक सफर बहुत ज्यादा अच्छा रहा, लेकिन ऐसा बोला भी जाता है कि अगर madhavrao scindia आज जीवित हो होते तो शायद वे देश के प्रधानमंत्री भी होते, लेकिन शायद प्रकृति को ये मंजूर नहीं था। और तारीख है, तारीख है हमारे सामने 30 सितंबर 2001। 30 सितंबर 2001 की वो तारीख जहां madhavrao scindia दिल्ली से कानपुर जाते समय यूपी के इटावा के पास मैनपुरी एक नामक जगह है जहां पर इनका प्लेन क्रैश हो जाता है और उस प्लेन क्रैश में इनकी मृत्यु हो जाती है। ठीक लगभग 9 महीने बाद madhavrao scindia भी इस दुनिया को छोड़कर चले जाते हैं। हालांकि उनके जाने के बाद उनके पुत्र ज्योतिरादित्य madhavrao scindia ने उस राजनीतिक वंशावली को अभी तक सक्रिय किए, किए रखा है और वर्तमान में जो jyotiraditya scindia है वो वर्तमान में भारत सरकार में केंद्रीय मंत्री हैं। सिविल एविएशन मिनिस्टर हमारे पास जो है वो ज्योतिरादित्य madhavrao scindia ही है। तो ये एक किस्सा था जिसमें हमने बात की आपसे एक मां और बेटे, जो मध्य प्रदेश की राजनीति, मध्य प्रदेश की सियासत से एक संबंधित एक बहुत महत्वपूर्ण वीडियो थी। बहुत सारे तथ्यों को मैंने इसमें शामिल किया गया। 1975, 1975 का वो टाइम जब देश में आपातकाल लगाया गया। आपातकाल के दौरान राजमाता जेल में कैद थी और उस टाइम पे उनके जो पुत्र थे वो कांग्रेस के सदस्य थे। कांग्रेस में होने के कारण उस टाइम भी उन्होंने अपनी माता के साथ में कोई भी सहानुभूति नहीं रखी। तो ये एक दौर था जो एक राजवंश में, जो एक, एक राजवंश के माता और पुत्र के जो बीच जो राजनीतिक मतभेद हुए थे उसके, उसके बारे में मैंने यहां पर आज प्रकाश डाला है। मुझे लगता है कि जितनी भी चीजें हमने यहां पर सीखी, आपातकाल, आपको पता है कि आपातकाल देश में अभी तक 3 बार लग चुका है। देश में आपातकाल कितनी बार लग चुका है? 3 बार लग चुका है। कितनी बार? 3 बार। जल्दी से मुझे बता दीजिए कि देश में 3 बार आपातकाल कब कब लगा है। जल्दी से आंसर दो। देश में 3 बार आपातकाल कब लगा है? अगर इस बात का आप आंसर दे दिए तो हम मान जाएंगे और बात करेंगे फिर आज की ट्रिक की, आपको ट्रिक के बारे में भी बताया जाएगा। जल्दी से मुझे बताओ फटाफट से, देश में कितनी बार आपातकाल लग चुका है? तो बात आ जाएगी 3 बार। कब कब लगा? जल्दी से आंसर दो, फटाफट से आंसर दो, जल्दी से आंसर दीजिए। 3 बार विवेक ने आंसर दिया है, 3 बार 1984 में। बहुत बढ़िया, श्रेया ने आंसर दिया है। और बताइए सर, मुझे आपसे ऑफलाइन पढ़ा है, अब सर मुझे आपसे ऑफलाइन पढ़ना है। हाँ हाँ कोशिश करेंगे। 1976 नहीं, बिल्कुल गलत बात है आपकी। सुन लो मैं आपको देता हूं, 62, 65, 75। अच्छा जी, 1984 नहीं, आंसर ये गलत है। सुनो जरा, मैं बता देता हूं आपको। पहली बार जो देश में आपातकाल लगाया गया वो आपातकाल लगाया गया था 1962 में, उन्नीस सौ बासठ में। उन्नीस सौ बासठ में क्यों लगाया गया? क्योंकि यही 1962 में वॉर हुआ था किसके बीच? इंडिया और चाइना के बीच में, जिसमें भारत की हार हुई थी, इंडिया और चाइना। और जब इस युद्ध को हम लोग हार जाते हैं तभी स्थापना किसकी की जाती है? आईटीबीपी की। ध्यान रखना, अगर मान लो आपसे कोई पूछे कि आईटीबीपी की स्थापना कब हुई थी तो आप लोग क्या बता देंगे? 1962 में। ठीक है, दूसरी बार लगता है 1971 में, 1971 में नहीं लगता है। और इस टाइम पर युद्ध हमारा किसके साथ में होता है? इंडिया और पाकिस्तान के बीच में। इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, यानी कि पूरी पाकिस्तान, जिस वजह से यहां पर निर्माण किसका हुआ? बांग्लादेश का निर्माण हुआ। किसका निर्माण हो गया? बांग्लादेश का। और बांग्लादेश का निर्माण जो हम मनाते हैं वो मनाते हैं 16 दिसंबर। क्या मनाते हैं? 16 दिसंबर। किस रूप में मनाते हैं इसको? इसको मनाते हैं हम विजय दिवस के रूप में। किस रूप में? विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है। विजय दिवस के रूप में क्या मनाया जाता है? 16 दिसंबर। यहां पर किसका निर्माण हुआ था? बांग्लादेश का। और बांग्लादेश ये वही देश है जिसकी राजधानी क्या थी? जिसकी राजधानी थी ढाका। जिसकी राजधानी क्या है? ढाका जिसकी राजधानी। क्लियर? चलिए, तीन युद्ध हुए हैं तो, और तीसरा जो लगा वो लगा 1975 में, और इसका जो कारण था वो था क्या? आंतरिक कलह, इंटरनल डिस्टर्बेंस जो था वो इसका रीजन दिया गया था इंदिरा गांधी जी के द्वारा 1975, 1975 में। और यही वो काल था जिसमें अटल बिहारी वाजपेयी, लाल कृष्ण आडवाणी, राजमाता vijayraje scindia, ये सारे के सारे जेलों में भर दिए गए और देश पूरी तरीके से केंद्रीकृत कर दिया गया। किसके हाथ में? इंदिरा गांधी के हाथ में। और इंदिरा गांधी ये वही महिला है जिसको हम आयरन लेडी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जिनको आयरन लेडी बोला जाता है। आयरन लेडी बोलते हैं किसको? इंदिरा गांधी को। तो ये वही दौर था जिस टाइम पे हम यहां पर बात करने वाले हैं आपसे इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी के द्वारा लगाए गए आपातकाल के समय, और उस टाइम पे जितने भी कांग्रेस से अलग जितने भी नेता थे उन सबको कहां बंद कर दिया गया? उन सबको बंद कर दिया गया जेलों में। तो आज का जो किस्सा था, यहां हमने आपसे बात की किसके बारे में? हमने आज आप बात की scindia राजवंश की, और scindia राजवंश में माता और पुत्र की। मुझे लगता है कि जितनी भी चीजें मैंने आपको बताई वो सारी की सारी आपको समझ में आ गई होंगी, ठीक है। लेकिन जब एक, अब जैसा कि मैंने कोशिश ये किया है कि मैं डेली आपको एक ट्रिक देने की यहाँ कोशिश करूंगा, डेली एक ट्रिक से आपके बहुत सारे क्वेश्चन जो हैं वो यहाँ पर आपके बनने के लिए तैयार हो जाएंगे। तो समय आ गया है हमारी आज की ट्रिक का। जल्दी से आप लोग इसको अपनी ट्रिक, इस ट्रिक को अपनी नोटबुक में मेंशन कर लेंगे, ताकि जब आपसे exam में क्वेश्चन बने तो आप उनको जल्दी से सॉल्व कर पाए। और मुझे लगता है, देखिए, चाहे वो exam MPPSC का Prelims हो, चाहे एसएससी हो, चाहे कोई भी exam हो, उन सारे एग्जाम्स में आपसे यहां से क्वेश्चन बनता ही बनता है। और वो क्वेश्चन कौन सा होता है? वो क्वेश्चन होता है डेज का।
कौन सा होता है? डेज का क्वेश्चन होता है। तो उन्हीं सारे डेज के क्वेश्चन के बारे में हम यहाँ पे आज बात करने वाले हैं, ठीक है। ध्यान देना कौन कौन से वो दिन है। अगर मैं आपसे पूछूं, ये बताओ कि 22 मई को कौन सा दिवस मनाते हैं, 22 मई को कौन सा दिवस मनाते हैं, ठीक है। अगर मैं आपसे पूछूं यहां पर कि 22 अप्रैल को कौन सा दिवस मनाते हैं, अगर मैं आपसे पूछूं 22 मार्च को कौन सा दिवस मनाते हैं, तो थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है। लेकिन इसी को हम क्या करेंगे, इसी को हम ट्रिक से याद कर लेंगे। किससे याद कर लेंगे इसको हम? इसको हम ट्रिक से याद करेंगे। और वो ट्रिक कैसे चलेगी, बने रहिए मेरे साथ वो देखने के लिए। देखिए सबसे पहले अगर मान लीजिए आपसे पूछा जाए कि बताओ भाई वाटर डे कब मनाते हैं, वाटर डे, ठीक है। अब अगर मान लो आपसे पूछा जाए अर्थ डे, अर्थ डे कब मनाते हैं। अगर मान लो आपसे पूछा जाए बायोडायवर्सिटी डे कब मनाते हैं, बायोडायवर्सिटी डे कब मनाते हैं। अगर मान लो आपसे पूछा जाए कि बताओ फॉरेस्ट्री डे कब मनाते हैं, कौन सा डे, फॉरेस्ट्री डे कब मनाते हैं, फॉरेस्ट्री डे, ठीक है। ध्यान देना इन सारी चीजों पे। तो अगर मान लीजिए आपसे पूछा जाए वाटर मार्च, वाटर डे कब मनाते हैं, तो सबसे पहले आपको क्या याद करना है यहां पर, फॉरेस्ट, ठीक है। तो अगर मान लो आपसे पूछे फॉरेस्ट डे कब मनाते हैं, तो आप क्या बताओगे, 21 मार्च को मनाते हैं। 21 मार्च को क्या मनाते हैं अपन, फॉरेस्ट्री डे, ठीक है। अब इसके बाद में अगला दिन क्या आएगा, 22 मार्च। 22 मार्च को क्या मना दोगे अपन, वाटर डे। क्या मना दोगे, वाटर डे। क्योंकि पेड़ों पर लगाने के लिए हमको क्या चाहिए होता है, पानी चाहिए। पेड़ किससे बड़े होंगे, पानी से तो बड़े होंगे ना। तो 21 मार्च को क्या, फॉरेस्ट्री डे, 22 मार्च को क्या, वाटर डे। तीसरी बात यहां पर क्या आ गया, और वाटर हमको कहां मिलेगा, आसमान में तो मिलेगा नहीं, कहां मिलता है, पर अर्थ, पृथ्वी पे, अर्थ पे। तो यहां पर क्या हो जाएगा, ये ये हो जाएगा यहां पर 22 अप्रैल। क्या हो जाएगा, 22 अप्रैल को क्या मनाएंगे हम यहां पर, अर्थ डे। क्या मना देंगे, अर्थ डे, ठीक है। दूसरी बात, अगर मान लो आपसे पूछे पूछे बायोडायवर्सिटी डे, तो इसके ठीक एक महीने बाद क्या तारीख आ जाएगी, तो यहां पर आप लोग आंसर देंगे 22 मई। क्या देंगे, 22 मई। 21 मार्च, 22 मार्च, 22 अप्रैल, 22 मई, ठीक ना। चार दिन हमने यहाँ पे याद कर लिए हैं, नोट डाउन कर लेना, इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, ठीक है, ध्यान रखना इस बात को। इसके बाद में अगला जो डेट आएगी, इसके एक महीने बाद कौन सी डेट आ जाएगी, इसके एक महीने बाद डेट आ जाएगी 21 जून। ये तो सबको पता है भाई, 21 जून तो सबको पता है। 21 जून को मनाते हैं अपन क्या, योगा डे, यानी कि योग दिवस मनाते हैं, योगा डे मनाते हैं, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट ऐसी चीजें हैं जो आपको मेंशन कर लेनी है, आप आराम से इनको याद कर लेंगे। 21 जून को योगा डे, बिल्कुल सही। बायोडायवर्सिटी डे 22 मई, वाटर डे 22 मार्च, पवन ज्ञानानी 22 मार्च वाटर डे, 22 को, 22 को, बिल्कुल सही, राइट आंसर है आप सबका।
लिंक करना है। हाँ, बस एक के बाद में एक एक चीजें आपकी ऑटोमेटिकली बढ़ती जाएंगी, आप उसको लिंक कर देंगे, आराम से चीजें क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, तो मुझे ये लगता है कि ये सारी की सारी चीजें आपको आराम से समझ में आ जाएंगी। ठीक है बच्चों, तो आज का सेशन हम रोक देंगे यहीं, बाकी सारी बातें करेंगे हम कल एक नए मध्य प्रदेश के इतिहास से संबंधित वीडियो के साथ में। ये सफर रोक दूंगा मैं आज यहीं। Thank you so much. Bharat माता की जय।